स्टूडेंट्स, हमने अपने पिछले वीडियोस में पढ़ा about the meaning of partnership and about the essential features of partnership. आज हम पढ़ने जा रहे हैं अबाउट द partnership deed. तो बच्चों, हम ये तो जानते ही हैं कि जो partners के बीच में एग्रीमेंट होता है वो ओरल भी हो सकता है और रिटन भी हो सकता है, ठीक है। और यही एग्रीमेंट अगर रिटर्न होता है तो इसको partnership deed कहा जाता है। और partnership deed इसलिए होना फ़ायदेमंद रहता है ताकि फ्यूचर में कोई डिस्प्यूट ना हो, ठीक है। अब ये तो हम समझ गए कि ये रिटर्न डॉक्यूमेंट ही partnership deed कहलाता है। ओरल एग्रीमेंट को आप partnership deed नहीं कह सकते। डीड का रिटर्न में होना ज़रूरी होता है। अब डीड के अंदर टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं partnership की, ठीक है। इसके अंदर कई सारे clauses होते हैं जो मैं आपको लिए पढ़ने जा रहा हूँ कि क्या क्या clauses इसमें हो सकते हैं, क्या क्या क्लॉज में डाले जा सकते हैं, ठीक है बच्चों। हम partnership deed में डिस्क्रिप्शन ऑफ द partners डाल सकते हैं, partners के नाम और उनके पते। हम उसमें डिस्क्रिप्शन ऑफ द firm डाल सकते हैं, यानी अपने firm का नाम और firm का एड्रेस, ठीक है। साथ साथ हम ये डाल सकते हैं कि हमारा प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ होगा, यानी मेन ऑफिस कहाँ होगा, हेड ऑफिस कहाँ होगा, ठीक है। उसके अलावा हमारा नेचर ऑफ बिजनेस हम डाल सकते हैं कि हम किस तरह का काम कर रहे हैं, किस प्रोडक्ट के लिए का बनाने का या बेचने का काम कर रहे हैं, या हम सर्विस प्रोवाइडर हैं, ठीक है। तो कौन सा बिजनेस करेगा हमारे हमारी partnership Firm, ये जो है हमें नेचर स्पेसिफाई कर सकते हैं इसके अंदर। और ये भी इसमें स्पेसिफाई करा जा सकता है कि partnership का कमेंसमेंट यानी स्टार्टिंग किस डेट से हुई है, ठीक है बच्चों। इसमें हम ये भी क्लॉज डाल सकते हैं कि किस partner ने कितनी capital कंट्रीब्यूट करी है, और साथ साथ हम ये भी क्लॉज डाल सकते हैं कि capital अकाउंट फिक्स के तौर पे मेंटेन किए जाएंगे या फ्लक्चुएटिंग के तौर पे, ठीक है। ये फिक्स capital मेथड और फ्लक्चुएटिंग capital मेथड अब भैया आप आगे जाके समझेंगे क्या होता है ये, ठीक है। उसके अलावा अगर partners को interest on capital दिया जाना है तो हम इसमें डाल सकते हैं, और किस रेट से दिया जाना है वो भी डाल सकते हैं। सिमिलरली हम interest on drawing का भी डाल सकते हैं कि अगर उन पर कोई interest on drawing चार्ज की जानी है ड्राइंग्स पे तो हम उसका भी इसमें क्लॉज डाल सकते हैं, और किस रेट से चार्ज करनी है वो भी डाल सकते हैं। साथ साथ अगर हम Profit-sharing ratio को डिसाइड करना चाहते हैं अमंग द partners तो हम उसका क्लॉज भी इसके अंदर डाल सकते हैं, उसका पॉइंट भी इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। और नहीं डालेंगे तो फिर हमें इक्वल ही शेयर करना पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर partner ने Firm को कोई लोन दिया है तो उस पर हम interest का क्लॉज भी इसमें डाल सकते हैं, ठीक है, कि कितना interest उसके लोन पे दिया जाएगा। और अगर वो interest का क्लॉज हम नहीं डाल पाए तो वो सिक्स परसेंट पर एनम दिया जाएगा, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। आ, हम ये भी डाल सकते हैं इसके अंदर क्लॉज कि partners को अगर कोई रेमुनरेशन यानी कि सैलरी या कमीशन दिया जाना है तो वो भी आ, इसका क्लॉज भी हम इसमें डाल सकते हैं कि किस partner को कितनी सैलरी या कमीशन दिया जाएगा, ठीक है।
उसके अलावा हम गुडविल के वैल्यूएशन का कौन सा मेथड यूज़ करेंगे, आगे जाके ये सभी पढ़ेंगे कि methods of valuation of goodwill. तो कौन सा पर्टिकुलर मेथड यूज़ करेंगे for the valuation of goodwill जब firm रिकॉन्स्टिट्यूट हो रही होगी, यानी जब कोई नया partner एडमिट हो रहा होगा या जब partners अपना एग्जिस्टिंग partners ही अपना Profit-sharing ratio चेंज कर रहे होंगे, या किसी partner की रिटायरमेंट या किसी partner की डेथ हो रही होगी, तो उस केस में गुडविल की वैल्यूएशन करनी पड़ती है। तो हम उसका ये क्लॉज डाल सकते हैं कि किस मेथड को फॉलो करते हुए हमें गुडविल निकालनी है। ठीक है बच्चों, तो ये क्लॉज भी डाला जा सकता है। ऐसे ही रिकॉन्स्टिट्यूशन के टाइम पे हम एसेट्स की वैल्यूएशन करते हैं, तो हमें एसेट्स की वैल्यूएशन किस मेथड से करनी है, उनके फेयर प्राइस को लेना है, फेयर वैल्यू को लेना है, मार्केट वैल्यू को लेना है, रियलाइजेबल वैल्यू को लेना है, या बुक वैल्यू को ही कंटिन्यू करना है। ठीक है बच्चों, सेटलमेंट ऑफ अकाउंट्स, यानी कि अगर कोई partner रिटायर होता है या अगर किसी partner की डेथ हो जाती है तो उसका अकाउंट किस तरह से सेटल किया जाएगा। ठीक है बच्चों, यानी कितना पैसा उसको तुरंत दिया जाएगा या पैसा उसका आगे लोन में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा एंड then उस पर इंटरेस्ट दिया जाएगा। ये सब क्लॉज उसमें हम डाल सकते हैं कि किस तरह से उनके अकाउंट सेटल किए जाएँगे जो partner रिटायर हो रहे हैं या जिन partner की डेथ हो रही है। ठीक है बच्चों, अब किस partner के क्या क्या राइट्स होंगे, ड्यूटीज़ होंगी, हम उसका क्लॉज बेस के अंदर डाल सकते हैं ताकि partner को पता रहे कि उनके अधिकार क्या हैं और उनके जो है कर्तव्य क्या हैं। ठीक है बच्चों, आ, हम इसमें partnership का ड्यूरेशन का क्लॉज भी डाल सकते हैं। हम इसमें डाल सकते हैं कि जो partnership है वो किसी पर्टिकुलर काम के लिए है या एक स्पेसिफाइड टाइम पीरियड के लिए है या फिर एट विल है, यानी जब तक चलाएँ तब तक चल सकती है। तो ये क्लॉज भी हम डाल सकते हैं। ठीक है, यानी कि अगर एट विल होगी तो हम डाल सकते हैं कि जब तक चाहें तब तक डाल सक चलाएँगे बिजनेस। अगर एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन के के लिए है तो उतना ड्यूरेशन मेंशन कर सकते हैं इसके अंदर, और एक पर्टिकुलर काम के लिए है तो उस पर्टिकुलर काम का नाम मेंशन कर सकते हैं और मेंशन कर सकते हैं कि इस काम के बाद ये partnership ओवर हो जाएगी या partnership हम डिसॉल्व हो जाएगी। अकाउंटिंग पीरियड का भी क्लॉज डाला जा सकता है इसके अंदर कि हम अपने अकाउंट कब क्लोज करेंगे। वो अलग बात है कि हमारी कंट्री के अंदर यानी हमारे इंडिया में जो है अकाउंट्स हर साल इकतीस मार्च को ही क्लोज किए जाते हैं, क्योंकि उसी सा, क्योंकि साल के एंड में ही हमें जो है अपना सारा इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करनी होती है, अपनी इनकम स्टेटमेंट जो है इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ को जमा करनी होती हैं, अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी। ठीक है बच्चों, तो आ, ये क्लॉज डालना डाल सकते हैं अकाउंटिंग पीरियड का। नहीं भी डालेंगे तो अंडरस्टूड है कि वो इकतीस मार्च को ही क्लोज किया जाएगा। ठीक है, उसके अलावा हमारा बैंक अकाउंट कैसे ऑपरेट होगा, ठीक है, क्या उसको कोई एक पर्टिकुलर partner के साइन से काम चलेगा या सभी partner के साइन की ज़रूरत होगी ऑपरेट करने के लिए बैंक अकाउंट को। ठीक है, अ, अगला क्लॉज इंपॉर्टेंट है कि डेथ ऑफ partner पे आगे आपको Firm कंटिन्यू करनी है या नहीं करनी है, उसका क्लॉज भी आप डाल सकते हैं। वैसे मैं बता दूं, अगर हमने ये क्लॉज नहीं डाला है partnership deed में या डीड नहीं है तो on the death of partner partnership firm dissolve हो जाया करती है। ठीक है बच्चों, और हम सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट का भी क्लॉज डाल सकते हैं कि अगर डिस्प्यूट होते हैं तो इन फ्यूचर, वैसे तो अगर partnership deed रहेगी तो डिस्प्यूट के चांसेस जो है हुआ नहीं करते हैं, मगर फिर भी अगर होते हैं तो उनको कैसे सेटल किया जाएगा, क्या कोर्ट जाएंगे या किसी पर्टिकुलर एसोसिएशन के पास जाएंगे या आपस में मिलकर सुलझाएंगे, इस तरह से। तो ये सब clauses हैं जो partnership deed में डाले जा सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लियर करता हूँ कि clauses का कोई नंबर एग्जैक्ट फिक्स नहीं है, ये कितने भी क्लॉज डाल सकते हैं as per the convenience of the partners, ठीक है। जितना ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी आ, या जितना वो अपना अपना आपको ज़्यादा क्लैरिटी रखना चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी रखना चाहते हैं, उतना ज़्यादा वो clauses पॉइंट्स इसमें और फर्दर इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इससे कम भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो कोई फिक्स नंबर ऑफ clauses नहीं है, फिक्स नंबर ऑफ पॉइंट्स नहीं है partnership deed में जो डाले जाएँ, ठीक है। ये नॉर्मली ये सब पॉइंट्स हुआ करते हैं जो partnership deed में डाले जाते हैं, ठीक है बच्चों। बच्चों अब बात करते हैं about the importance of partnership deed, कि partnership deed होना जो है वो इम्पॉर्टेंट क्यों है। देखिए बच्चों, partnership deed इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि partnership deed partners के एग्रीमेंट को रिटर्न में शो करता है, और जो एग्रीमेंट है वही partners के बीच के रिलेशन को जो है डिफाइन करता है। तो इसलिए अगर partnership आपका डीड जो है यानी आपका एग्रीमेंट रिटर्न में होगा partners के बीच में, तो partners के बीच में जो डिस्प्यूट होंगे उनको आसानी से रिजॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि क्योंकि partnership deed के अंदर जो है आप partners के राइट्स, ड्यूटीज़ और लायबिलिटीज सब चीज़ स्पेसिफाई कर देते हैं, तो इससे क्या होगा कि partner के बीच में जो कन्फ्यूज़न है वो नहीं रहा करेगा। हर किसी को अपने राइट्स के बारे में पता होगा, ड्यूटीज़ के बारे में पता होगा, तो अपने वो राइट्स और ड्यूटीज़ का सही ढंग से इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। उसके अलावा partnership के डीड के अंदर सारे टर्म्स एंड कंडीशन स्पेसिफाइड होते हैं, तो नॉर्मली डिस्प्यूट के चांसेस रहा नहीं करते हैं, ठीक है बच्चों। लेकिन अगर होते भी हैं तो डीड की हेल्प से हम जो है उसको आसानी से रिजॉल्व कर सकते हैं। और सपोज़ हम जो है रिजॉल्व नहीं कर पाए आपस में और मामला कोर्ट में चला जाता है, तो एटलीस्ट डीड एक एविडेंस के तौर पे जो है वहाँ पे प्रेजेंट की जा सकती है, जिसके ज़रिए बताया जा सकता है कि देखिए डीड में ये सब था, ठीक है। तो उससे क्या है वो डिस्प्यूट रिजॉल्व हो, होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये फ़ायदा रहता है partnership deed के होने का। क्लियर बच्चों?